जो शोर मचाते हैं भीड़ में, वो भीड़ बनकर ही रह जाते हैं। जो शोर मचाते हैं भीड़ में, वो एक दिन भीड़ बनकर ही रह जाते हैं। और जो पाते हैं कामयाबी की मंजिल, वो अपने काम खामोशी से कर जाते हैं। साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। आज का ये वीडियो क्लास बहुत स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज इस टॉपिक पर लगभग 948 बच्चों ने क्वेश्चन किया था। आज मैंने कमेंट एनालिसिस किया पिछले तीन महीने का, तो मैंने सोचा कि इसका क्लास हम आपको जरूर देंगे। नॉर्मल संख्या अगर हो तो उसको हर कोई स्थानीय मान कर लेता है, लेकिन अगर दशमलव लगा हो तो कैसे करते हैं? आइए देखिए, जरा इधर देखिए, समझिए। जैसे अगर मान लीजिए कि ये संख्या है one four nine three five seven, इसमें नाइन का प्लेस वैल्यू अगर मैं बोलूं तो आप बड़े प्यार से कर लोगे, हर कोई कर लेगा। क्यों? नाइन इंटू इस नंबर के बाद अगर आप देखें तो तीन डिजिट है, तो आप क्या करेंगे, वन के बाद तीन जीरो लगा देंगे। इस तरीके से नौ हज़ार इसका स्थानीय मान हो गया, जिसको इंग्लिश में प्लेस वैल्यू कहते हैं। ठीक है, बहुत आसान है। अगर इसमें तीन का स्थानीय मान बोलें तो तीन सौ होगा, ये आपको पता है। क्यों? क्योंकि तीन के बाद में दो गिनती है, दो डिजिट है, तो दो जीरो लग जाएगा। ठीक है, अगर यहाँ चार का स्थानीय मान बोलेंगे तो इसके बाद देखिए चार अंक है, तो आप चार जीरो लगा देंगे। ऐसे होता है सामान्य संख्या में, है ना। दशमलव वाला बताऊंगा, थोड़ा सब्र रखें बस। अगर सेवन की बात करें तो सेवन का प्लेस वैल्यू सिर्फ सेवन होगा, क्योंकि आगे पीछे इसके कुछ नहीं है। सॉरी, आगे तो है, पीछे कुछ नहीं, पीछे से ही मतलब होता है, मीन्स राइट साइड से। ठीक है, आइए दशमलव वाले केस में ऐसा नहीं होता है, इसमें थोड़ा कहानी उल्टा होती है। उल्टा कैसे? जैसे सवाल है, इसमें कुछ लोग कमेंट भी कर रहे हैं, मुझे पता है जो आंसर दिया है। देखो कैसे भैया, आओ। इसमें क्या है ना कि जिस संख्या का प्लेस वैल्यू निकालना है वो थ्री है, ये है ना, दिख रहा ना आपको ये तीन। तो आ, इसमें करना क्या हमें, सबसे पहले उस नंबर को हमें लिखना है, कहाँ, नीचे लिखना है। ठीक है, तीन लिख लिया। अब हमें ये देखना है कि सबसे पहले तो वन अपान वन कर दिया कि नहीं, इसको कर देना सब में। अगर दशमलव वाला है तो वन अपान वन सब में करना है, ठीक है, इंटू में। अब यहाँ पे उतने शून्य बढ़ाएंगे जितने दशमलव और इस अंक यानी जिसका हम स्थानीय मान कर रहे हैं उसके बीच में जितने अंक हैं। अगर आप देखो तो तीन और दशमलव के बीच में कोई अंक नहीं है, तो उतने शून्य बढ़ाएंगे, मीन्स कोई अंक नहीं तो फिर कोई शून्य नहीं बढ़ेगा, बढ़ेगा। जितने शून्य यहाँ पे अंक है बीच में उससे एक अधिक शून्य बढ़ाते हैं, इसको जोड़ लीजिए, उससे एक अधिक। तो अगर जीरो अंक है इसके बीच में कुछ नहीं है तो आप एक इसमें जोड़ लोगे, यानी यहाँ एक जीरो बढ़ाओगे। इस तरीके से आपका इसका प्लेस वैल्यू तीन बटा दस होगा। इसे दशमलव में चेंज करोगे जीरो बटा तीन होगा। ये तो हो गया आपका विस्तारित और बेसिक जवाब। इसका जुगाड़ बता दूं आपको, जुगाड़ भी देख लेना, बस थोड़ा सा इंतजार। आइए देखिए इसका जुगाड़ क्या है। इसका जुगाड़ ये है साथी मेरे कि इस तरीके की संख्याओं का अगर आप प्लेस वैल्यू कर रहे हो ना, तो इसमें उस संख्या को वैसे लिख देना है और दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव लगा देना है, बस। और इसके आगे कुछ नहीं तो ज़ीरो लगा लीजिए, अच्छा लगेगा। ये आंसर हो गया। अगर इसमें हम दो का प्लेस वैल्यू करें तो क्या होगा जानते हो? दो को ऐसे लिख लेंगे, दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव लगा लेंगे और दशमलव और उस अंक जिसका प्लेस वैल्यू निकाल रहे हैं, जैसे इसमें दो है, इसके बीच में जितने भी अंक हैं, आप देखो तो दो अंक है ना, दशमलव और दो के बीच में दो अंक हैं, तो आप इसके पहले दो जीरो लगा लेंगे, यही आंसर हो गया। और इसके पहले एक जीरो लगा लेते हैं जिससे ये थोड़ा सुटेबल लगे, देखने में सही लगे। हम्म, बात समझ में आई ना? तो यही एक तरीका है अभी, मतलब बेसिक अभी क्लियर नहीं हुआ होगा, आगे अभी सब क्लियर हो जाएगा। अगले दस मिनट हमारे साथ बने रहिएगा अगर आप ganit सीखना चाहते हैं। याद रखें साठ वीडियो में ganit नहीं सीखी जाती है। आप कहो कि तीस सेकंड में सिखा दें तो तीस सेकंड में सिर्फ देख सकते हो कुछ अच्छा सा बढ़िया मसालेदार, बस, और कुछ नहीं। समझ गए ना? चलो इसमें आंसर दीजिए। इसमें यहाँ पे डेसिमल लगा है, वन और सेवन दोनों का प्लेस वैल्यू निकालना है। प्लेस वैल्यू मीन्स sthaniye man। आइए जनाब देखिए, यहाँ पे एक कहानी है, क्या है पता है? कहते हैं ना कि जिसके तकलीफ है ना उसी को एहसास होता है, अगले को तो सब मजा मजा ही लगता है। हम्म, दूसरे के मुंह में मिर्च भी मीठा लगता है। समझना है यहाँ पे मेरे कहने का ये मतलब है, कहीं अगर ऐसी संख्या है जिसमें आधी संख्या दशमलव के बाद है, आधी पहले है, तो जो दशमलव के पहले संख्या है उसका sthaniye man बिल्कुल सामान्य तरीके से निकालते हैं, मतलब दशमलव वाला कोई भी नियम इसमें लागू नहीं होता है, ठीक है। जैसे अगर आप यहाँ पे देखना चाहें तो वन नहीं फोर थ्री टू में ना, इसमें दो का sthaniye man दो होगा, तीन का sthaniye man तीस होगा और चार का sthaniye man चार सौ होगा, ये सबको पता है, होगा ना। उसी तरीके से इसमें साथ ही मेरे सात का सात होगा और दो का आपका बीस होगा और तीन का प्लेस वैल्यू तीस होगा। इसमें कोई प्रकार का आपको मतलब चेंज नहीं करना, बिल्कुल सामान्य तरीके से होता है। जो दशमलव के बाद में अंक है सिर्फ उसी में थोड़ा सा उल्टा नियम लगता है, दशमलव के दाहिने साइड वाले अंक में, इधर साइड से कोई मतलब, मतलब इसमें कोई अलग चीज नहीं करनी है, ठीक है। बातें समझ में आ रही सबको ना? कमेंट मुझे सबका दिख रहा है, मैं किसी का कमेंट आज नहीं बोलने वाला हूँ। क्लास के बाद में आप कमेंट करिएगा, वीडियो में उसका रिप्लाई हम करेंगे खुद। आइए अब क्या समझना है, अब ये समझना है कि जो ये यहाँ पे अंक दिया था ना, जैसे एक पहले नीचे समझ लो फिर उसमें चलते हैं। अगर इसमें हम तीन का दो का तो समझ ही गए हो, इसका निकालें sthaniye man सात का, ठीक है। तो सात का प्लेस वैल्यू साथ ही मेरे क्या होगा, सात, और तरीका मैंने बताया था दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव लगा देना और उसके अंक में मतलब बीच में जितने अंक हैं उस संख्या जिसका sthaniye man निकाल रहे हैं और दशमलव के बीच में उतने जीरो लगा देना बीच में, बस ये सेवन का हो गया, ठीक। अगर हमें यहाँ नाइन का प्लेस वैल्यू निकालना होता तो हम नाइन लिख लेते, दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव, और नाइन और जी दशमलव, नाइन और दशमलव के बीच में दो अंक है तो बीच में हम दो जीरो लगा देते और एक जीरो यहाँ भी लगा लो बराबर करने के लिए, बस हो गया।
बात समझ में आई? किसी को कोई तकलीफ, कोई दिक्कत नहीं ना? बढ़िया है, चलो छापो फटाफट, आगे बढ़े। आइए देखिए यहाँ पे क्या समझना है। चलो देखो, अब यहाँ बात है वन का प्लेस वैल्यू, तो भाई साहब इनके आगे पीछे कहीं, मतलब सॉरी पीछे अंक है, आगे कुछ नहीं है, तो बिल्कुल सिंपल तरीके से sthaniye man इसका निकालेंगे, इसका वन होगा, ठीक है। सेवन का प्लेस वैल्यू की बात आई तो तरीका दोनों बताया हूँ, पहले सेवन लिख लेंगे, दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव और बीच में दो अंक है तो दो, ये क्या हो जाएगा जीरो, यानी one and zero point zero zero seven होगा। इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। कौन सा? सी वाला। बढ़िया है, लिखते चलिए फटाफट, आगे बढ़ें। इसमें कर लेंगे, इसमें दो और पाँच का sthaniye man देखिए समझ में हर किसी के आना चाहिए, भले हम एक ही लोग को समझा पाए लेकिन आया ना सबको चाहिए, समझ रहे हो नहीं मेरा मतलब, कोई बचे ना जिसको ना समझ में आए। इसमें दो का sthaniye man सबसे पहले देखेंगे। देखिए दो का sthaniye man चाहे यहाँ निकाल लो, चाहे इसको ऐसे लिख के निकाल लो, बात एक ही हुई। यहाँ पे दो का sthaniye man सामान्य तरीके से निकालना आप जानते हो, दो गुणे दस होगा बराबर बीस, ठीक है, तो वही मान यहाँ भी होगा, कुछ अलग नहीं होगा। अब ये पाँच का sthaniye man चेंज होगा, समझना, पाँच का sthaniye man ये पाँच, दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव, दशमलव और फाइव के बीच में दो डिजिट है तो आप यहाँ दो जीरो लगाओगे, ये हो गया आपका आंसर। किसी को कोई दिक्कत इसमें नहीं ना? पक्का समझ में आ गया भैया? आ गया ना बाबू, तब बढ़िया, अच्छी बात है। तो twenty and zero point zero five इसको आप लिख सकते हो पाँच बटे एक हज़ार, कोई दिक्कत ना, पाँच बटे एक हज़ार भी लिख सकते हो। आंसर देख लो, ऑप्शन देख लो, तो ये बी वाला सही है, ठीक है, बढ़िया। ये होमवर्क है, इसको आप करेंगे और वीडियो में आके कमेंट करेंगे सभी। और अभी तुरंत इस वीडियो को नीचे शेयर बटन पर क्लिक करके अपने किसी दोस्त मित्र को भेज दीजिए, जिससे आप ये होमवर्क हल करें। हल करने के बाद उस लिंक पे जहां आप अपने दोस्त को भेजे होगे उस पर क्लिक करेंगे तो दोबारा वीडियो फिर चलने लगेगा और आप कमेंट कर पाएंगे आंसर लाके, ठीक है। नहीं हो सकता वीडियो गायब हो जाए, दोबारा आप यूट्यूब पे ना पाओ, मतलब समझ रहे हो, खोजने में कुछ लोग को नहीं पता होता है। तो ये भी होमवर्क है, दो क्वेश्चन आपको करने हैं। कोई डाउट होता है, कोई प्रकार की समस्या है, math आपको नहीं आती, बिल्कुल कुछ नहीं आता है, कोई दिक्कत की बात नहीं। आपने देखा होगा pvrstudy परिवार में साढ़े पाँच लाख से अधिक कैंडिडेट जुड़े हैं, जो कि काफ़ी सीनियर हैं, कोई छोटे छोटे बच्चे नहीं हैं। हम सिखाते हैं बिल्कुल शून्य से, पढ़ाते नहीं, सिखाते हैं, जीरो से हीरो बनाते हैं। और सीखने की कोई उम्र नहीं होती मेरे साथी, ठीक है, सीखने की कोई उम्र नहीं होती, आप कभी भी सीख सकते हो, एनी टाइम सीख सकते हो। बस आपके अंदर वो सीखने वाला जो बच्चा है ना, वो रहना चाहिए, समझ रहे हो। अपना बचपना देखो, बचपन में होता नहीं, लोग बहुत ज़्यादा सीखने के लालायित होते हैं, बड़े हो जाने के बाद उनको बड़ी शर्म लगती है, कुछ भी छोटी छोटी चीज़ सीखने बड़े शर्मीले हो जाते हैं, तो वो बच्चा जिंदा रखिए अंदर में, समझ रहे हो, ठीक है। Thank you. कुछ भी और कहना तो बताइए।